Hello everyone, welcome back to my channel. मेरा नाम है सक्षम और आज की वीडियो के अंदर हम लोग Dictionaries को बहुत ही इजी लैंग्वेज में कवर करेंगे वन शॉट में। अभी तक हम लोग list, ट्यूपल और सेट को हम लोग कवर कर चुके हैं python डेटा स्ट्रक्चर्स के मॉड्यूल के अंदर। और अगर आपके उनके कॉन्सेप्ट आपके अभी भी वीक है तो मैं आपको ये रिकमेंड करूँगा कि आप मेरी प्लेलिस्ट में जाइए और उनसे रिलेटेड वीडियोस को आप देखिए और उसके बाद आप इस वाली वीडियो को स्टार्ट कीजिए। तो अगर आप वो काम कर चुके हैं तो आप डायरेक्टली बेझिझक होकर आप इस वीडियो को स्टार्ट कर सकते हैं। आपने मेरे चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो उसे प्लीज़ कर दीजिए ताकि मुझे इसी तरह की वीडियो बनाने का मोटिवेशन मिलता रहे। तो चलिए स्टार्ट करते हैं आज की वीडियो। तो आज हम लोग फाइव टॉपिक्स को कवर करेंगे। सबसे पहले हम लोग देखेंगे कि हम लोग किसी dictionary को बना कैसे सकते हैं, कंस्ट्रक्ट कैसे कर सकते हैं। उसके बाद हम लोग देखेंगे कि हम लोग किसी भी dictionary में से उसके वैल्यू या फिर उसके कुछ ऑब्जेक्ट्स को कैसे निकाल सकते हैं। फिर हम लोग नेस्टिंग ऑफ Dictionaries को कवर करेंगे, फिर हम लोग Dictionaries के कुछ मेथड्स को देखेंगे और फिर फाइनली हम लोग DictionaryComprehension टॉपिक को पढ़ेंगे। ये बेसिकली हमारे लिस्ट कॉम्प्रिहेंशन के जैसा ही है, बस थोड़ा सा ही फ़र्क है। अगर आपको लिस्ट कॉम्प्रिहेंशन आता है तो आपको इसमें कोई इशू नहीं आएगा। तो अगर इससे पहले dictionary स्टार्ट करें, आपको ये आइडिया होना चाहिए कि dictionary होता क्या है। तो बेसिकली आप सबके, आपने कभी ना कभी तो dictionary पढ़ी ही होगी। तो उसमें बेसिकली क्या होता है, हमारे कुछ वर्ड्स लिखे होते हैं और उन वर्ड्स के मीनिंग लिखे होते हैं साइड बाय साइड एक dictionary में। तो और एक और बात होती है, जो हर एक वर्ड होता है वो यूनिक होता है। अगर एक बार एक वर्ड अपीयर हो गया तो वापस वो वर्ड पूरी dictionary में अपीयर नहीं होता है। मैं इस वक्त जो मेन वर्ड है उसकी बात कर रहा हूँ। तो अगर वही जो अल्फ़ाबेटिकली ऑर्डर में जो वर्ड्स लिखे होते हैं, अगर वो एक बार आ जाते हैं तो वापस वो रिपीट नहीं होते हैं। तो यही सिमिलर चीज़ हमारी dictionary में भी होती है। बेसिकली जो dictionary, जो python लैंग्वेज वाली dictionary है, जो हमारे python का डेटा स्ट्रक्चर dictionary है, उसके अंदर बेसिकली दो चीज़ें होती हैं। एक होता है हमारा की और एक होता है हमारा वैल्यू। तो हर एक dictionary में एक की वैल्यू पेयर होता है। जो की होता है हमारा वो होता है यूनिक, और जो वैल्यू होता है वो डुप्लीकेट भी हो सकता है, यूनिक भी हो सकता है, वैल्यू में कोई इशू नहीं है। की की जगह आप कुछ भी डाल सकते हो, लेकिन वो यूनिक होना चाहिए। किसी भी dictionary के अंदर एक की एक से ज़्यादा बार रिपीट नहीं होनी चाहिए, मगर वैल्यू आप रिपीट कर सकते हो मल्टीपल टाइम्स। अब जो dictionary होता है उसको हम लोग कर्ली ब्रेसेस से सिम्बलाइज करते हैं। हमें पता है जब भी हम लोग list लिखते हैं तो हम लोग स्क्वायर ब्रैकेट्स का यूज़ करते हैं। अगर हम लोग ट्यूपल का यूज़ करते हैं तो हम लोग सर्कुलर ब्रैकेट का यूज़ करते हैं। तो जो और जो भी आइटम होता है हम लोग सर्कुलर ब्रैकेट के अंदर लिखते हैं या फिर कोई ब्रैकेट ही यूज़ नहीं करते। list के अंदर सारे आइटम हम लोग स्क्वायर ब्रैकेट के अंदर डालते हैं, मगर dictionary के अंदर हम लोग कर्ली ब्रेसेस का यूज़ करते हैं।
जो कीज़ होती हैं वो हमारी यूनिक होनी चाहिए। कीज़ हमारी स्ट्रिंग हो सकती हैं, बुलियन हो सकती है, इंटीजर हो सकता है, मगर जो हमारा की है वो कभी भी list और ट्यूपल नहीं हो सकता। बेसिकली कोई डेटा स्ट्रक्चर हमारी की के अंदर नहीं आ सकता है। मगर जो वैल्यू है वो कुछ भी हो सकता है, वो आपका इंटीजर हो सकता है, बुलियन हो सकता है, स्ट्रिंग हो सकता है, कोई भी ऑब्जेक्ट हो सकता है, कोई भी डेटा स्ट्रक्चर हो सकता है। आप अपने वैल्यू के अंदर आप एक और dictionary भी डाल सकते हो, कोई इशू नहीं है, लेकिन की हमेशा यूनिक होनी चाहिए और वो कोई डेटा स्ट्रक्चर जैसे कि list और ट्यूपल नहीं होनी चाहिए। तो जैसे मैंने कहा, अगर आपको dictionary आपको डिफाइन करनी है तो आपको कर्ली ब्रेसेस का यूज़ करना है। तो अगर आप इसको रन करोगे अपने Colab में से टाइप करो और एक बार चला के देखो टाइप फंक्शन के आगे, तो देखो डिक्ट आया। तो इसका मतलब ये dictionary टाइप का है। तो बेसिकली ये हमारे dictionary बन जाता है। ये वेरिएबल जो डी है वो एक एम्प्टी dictionary है। मगर एक बात ध्यान रखना, अगर आपने कर्ली ब्रेसेस के अंदर सिर्फ एक एलिमेंट डाला, एक से ज़्यादा डाला तो उसकी बात नहीं कर रहा, वो अलग, तो वो dictionary बनेगा। लेकिन अगर आपने कर्ली ब्रेसेस में सिर्फ एक एलिमेंट डाला, या तो कोई लेटर डाल दिया या फिर सिर्फ एक इंटीजर डाल दिया, कोई फ्लोट डाल दिया, तो वो हमेशा सेट बनेगा। तो मैंने सपोज एक डी वेरिएबल है, मैंने उसकी वैल्यू में हमने वन डाल दिया कर्ली ब्रेसेस के अंदर, तो आप इसका टाइप देखोगे तो वो सेट आएगा। मगर अब मैंने इसमें एक की और वैल्यू पेयर डाल दिया है, कि इसमें मेरी एस है और जो वैल्यू है वो थर्टीन है, तो एस की वैल्यू थर्टीन है। अगर मैं अब इसे रन करूँगा तो आप देख सकते हो ये मेरा dictionary है। तो मैंने अगर प्रिंट डी लिखा तो मेरा डी जो dictionary वो प्रिंट हुआ, तो मेरी पूरी dictionary यहाँ प्रिंट हो गई। और अगर मुझे वैल्यू देखना है किसी भी की की, अगर मुझे पर्टिकुलर वैल्यू देखनी है तो मुझे बेसिकली उस की को स्क्वायर ब्रेसेस के अंदर dictionary के बाहर मुझे डालना होगा, तो मुझे उसकी वैल्यू मिल जाएगी। बेसिकली बिल्कुल list की तरह ही है। अगर मेरी कोई list है, सपोज एल नाम की मेरी list है, इसके अंदर one two three four five लिखा हुआ है, ठीक है। अगर मुझे उसका पहला एलिमेंट एक्सेस करना है तो मुझे क्या करना होगा, मुझे लिखना होगा एल स्क्वायर ब्रेसेस ज़ीरो, ज़ीरो मेरा इंडेक्स है। तो अगर सपोज़ मेरी कोई dictionary है, मैं dictionary को डी से सिंबलाइज कर देता हूँ, तो dictionary के अंदर सपोज़ मेरी की है वन, उसका वैल्यू है एक्स, मेरी की है टू, वैल्यू है उसकी वाई, तो ये मेरी dictionary है। अगर मुझे की की वैल्यू, अगर मुझे किसी वैल्यू को पर्टिकुलर एक्सेस करना है तो मुझे उसकी की की वैल्यू डालनी पड़ेगी। सपोज़ मुझे एक्स को एक्सेस करना है, एक्स वैल्यू को एक्सेस करना है, तो मुझे क्या करना होगा, डी स्क्वायर ब्रेसेस और फिर एक्स का मेरा की क्या है वन, तो मुझे यहाँ लिखना होगा वन। तो इस तरह मेरा आंसर आउटपुट जो आएगा वो आएगा एक्स। एक बार इसको आप चला के देखिए अपने कंप्यूटर में।
थर्टीन। अब आपको एक और बात पता होनी चाहिए, मैंने कहा था कि आपका जो की है वो डुप्लीकेट नहीं होना चाहिए, लेकिन सपोज़ आपने डुप्लीकेट डाल दिया, आपने कोड रन करके देखा तो आपको कोई एरर नहीं मिलेगा। मेरा मतलब है कि अगर सपोज़ मेरी कोई dictionary डी है, उसके अंदर मेरी एक की वन है, उसकी कुछ पर्टिकुलर वैल्यू है, और फिर एक की टू है, उसकी कुछ पर्टिकुलर वैल्यू है, और फिर से की वन आ गया और फिर से की वन मैंने डाल दिया और उसकी कुछ पर्टिकुलर अलग वैल्यू है। अगर आप इस कोड को रन करोगे तो कोई एरर नहीं आएगा, बट अगर आप फिर प्रिंट करोगे dictionary की वैल्यू तो आप नोटिस करोगे कि जो मेरा ये वाला की वन है उसकी जो वैल्यू है वो इस वाली वैल्यू को ओवरराइट कर देगा। तो बेसिकली अगर मेरी एक की है वो मेरी मल्टीपल टाइम्स रिपीट हो रही है तो जो लेटेस्ट वाली वैल्यू है वो पुरानी वाली की को रिप्लेस कर देगा। अगर आपको यकीन ना हो तो आप एक बार चला के देख सकते हो। मेरी सपोज एक dictionary है, उसमें दो सेम की हैं, एस और एस, वैल्यू डिफरेंट है। अगर मैंने इसे रन करा तो आप देख सकते हो मेरी ओवरराइट हो गई एस वन ज़ीरो एट से। तो अगर आपने अब dictionary को प्रिंट किया, सपोज मैं अपनी dictionary को ही प्रिंट करता हूँ तो आप देख सकते हो मेरा सिर्फ एस वन ज़ीरो एट आएगा। जो ये वाली सेवन वैल्यू है वो ओवरराइट हो चुकी है, अब वो अपीयर नहीं होगी। चलो अब हम लोग एक dictionary को बनाते हैं कर्ली ब्रेसेस से, ठीक है। तो जब भी हमें dictionary बनानी होती है तो हम कर्ली ब्रेसेस का यूज़ करते हैं और की और वैल्यू पेयर हम लोग लिखते हैं, और की और वैल्यू पेयर में हम लोग बीच में इस सिंबल का यूज़ करते हैं, कोलन का। तो आपको जब भी किसी वैल्यू को कॉल करना है तो आप उसकी की की तो आप उसकी की को डालते हो, तो जब भी आप की को डालते हो तो उसकी कोरस्पॉन्डिंग वैल्यू अपीयर हो जाती है। सपोज़ आप चाहते हो कि आप अपनी एक dictionary के अंदर दूसरी dictionary डाल दो, तो आप वो भी कर सकते हो। ये हमने अभी डिस्कस किया था कि अगर मेरी कोई dictionary है डी, उसकी जो की है वो हमेशा मेरी कोई इंटीजर स्ट्रिंग वगैरह कुछ भी हो सकता है, लेकिन कोई भी डेटा स्ट्रक्चर जैसे कि list, ट्यूपल और आपकी dictionary, ये कुछ भी हो, ये सारी चीज़ें ये नहीं होगी। मगर आपकी जो वैल्यू है वो दुनिया की कोई भी चीज़ ले सकती है। उसके अंदर आप इंटीजर डाल सकते हो, फ्लोट डाल सकते हो, बुलियन डाल सकते हो, ब्ला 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 कुछ भी डाल सकते हो। साथ ही साथ आप इसकी जगह list, ट्यूपल और साथ ही साथ dictionary भी डाल सकते हो। आप वैल्यू के अंदर कुछ भी डाल सकते हो। तो बेसिकली आपको अगर किसी dictionary के अंदर आपको एक और dictionary डालनी है तो वो आप चीज़ कर सकते हो, इसमें कोई आपको दिक्कत नहीं आएगी। सपोज़ मेरी dictionary है माई dictionary, उसके अंदर मैंने ये सारी चीज़, ये सारे आइटम डाल दिए हैं। अब मैंने अगर अपनी dictionary को प्रिंट किया, सपोज़ मैं अपनी जो की टू है उसके कोरस्पॉन्डिंग वैल्यू को प्रिंट करूँगा तो मेरा आंसर ये आएगा जैन।
अगर ये वाली जो मेरी है की उसके कॉरेस्पॉन्ड अगर मैं उसको प्रिंट करूँगा तो ये पूरी की पूरी वैल्यू मेरी अपीयर हो जाएगी। बट बाय चांस मैं पूरी की पूरी ये जो अंदर की dictionary मैं इसको नहीं लाना चाहता, मैं इसके अंदर भी ये जो पर्टिकुलर है इन्हें एक्सेस करना चाहता हूँ। तो आप सबसे पहले इसको और उसके बाद इस वाले की को आप डाल सकते हो, तो इससे जो करस्पॉन्डिंग ये एस एस है ये अपीयर हो जाएगा। आप इसे रन करके देखोगे तो ये आपका अपीयर हो गया। देखो एस एस आ गया, क्यों? क्योंकि पहले यह यहाँ पे गया, उसके बाद की वन पे गया, तो ये मेरा अपीयर हो गया। अब सपोज़ मैं अपनी जो डेटा की जो कीज़ हैं, सपोज़ मैं dictionary की जो कीज़ है मैं उन्हें वन बाय वन एक्सेस करना चाहता हूँ, तो मैं क्या कर सकता हूँ, एक फॉर लूप चला दो। तो आप बेसिकली जब आप फॉर लूप चला दोगे तो वो जो आपका फॉर लूप का जो भी वेरिएबल है वो आपकी dictionary के एक एक की पे इटरेट करेगा और उसे आप साइड बाय साइड प्रिंट कर सकते हो। तो आप बेसिकली बस इतना सा दो लाइन आप टाइप कर दो, आपकी सारी की सारी जो हैं कीज़ वो प्रिंट हो जाएंगे। देखो true key one key two लेनी, और यहाँ पे आप देख सकते हो true key one key two ये आ गए। जो हमारी dictionary होती है वो म्यूटेबल होती है, list भी हमारी म्यूटेबल होती है, बस ट्यूपल हमारी म्यूटेबल नहीं होती है। तो बेसिकली अगर आप dictionary के अंदर किसी वैल्यू को आप चेंज करना चाहते हो तो अगर सपोज कोई की है उसकी कोरस्पॉन्डिंग वैल्यू को आप चेंज करना चाहते हो तो वो आप आसानी से कर सकते हो, बस आपको उसे असाइन करना है कोई और वैल्यू, कोई आपको इशू नहीं आएगा। अब मैं सपोज देखना चाहता हूँ अप, अपने to get a list of tuples of key and its value. मैं सपोज जो भी मेरे dictionary के आइटम है मैं उनको एक ट्यूपल की फॉर्म में देखना चाहता हूँ, की और उसकी वैल्यू के पेयर के अंदर। तो बस आपको बस आपकी जो dictionary उसका नाम, फिर डॉट आइटम्स आपको डालना होगा। इससे क्या होगा, आपके dictionary के अंदर जो भी आइटम है की वैल्यू पेयर वो सारे के सारे आपके सामने प्रेजेंट हो जाएंगे। आप इसे रन करोगे तो देखो ये सारे आइटम आपके आगे प्रेजेंट हो गए जो भी हैं dictionary के अंदर। और अगर आप सारे के सारे आइटम नहीं देखना चाहते, आप सिर्फ उनकी कुछ वैल्यूज़ को देखना चाहते हो, तो आपको बस डॉट वैल्यू फंक्शन का यूज़ करना है, डॉट वैल्यू मेथड का यूज़ करना है। अब आप करोगे तो सिर्फ वैल्यूज़ आपके आएंगी, कीज़ आपकी अपीयर नहीं होंगी। और इसी तरह आप अगर आप इसको मतलब वन बाय वन सारी जो भी हैं वैल्यू उनको प्रिंट कराना चाहते हो, एक साथ list इस फॉर्म में नहीं देखना चाहते हो, तो आप फॉर लूप का यूज़ कर सकते हो। तो आपके देखो वन बाय वन आपकी अपीयर हो गई। अब सपोज़ आपकी एक dictionary है, उसकी वैल्यू है एक है की वन, उसकी वैल्यू है वन टू थ्री, एक है की टू, उसकी वैल्यू एक list डाल दी मैंने suppose twelve twenty three thirty three की, और एक है आपकी की ये की थ्री और उसकी वैल्यू ये है। अब सपोज़ मैं उसमें से अपनी जो भी आइटम्स है उन्हें कॉल करना चाहता हूँ, तो मुझे क्या करना होगा, तो प्रिंट ये वाली जो मेरी dictionary का नाम है ये, और साथ ही साथ सपोज़ मैं अपनी जो की टू है इसकी वैल्यूज़ को मैं प्रिंट करना चाहता हूँ। सपोज मैं ट्वेंटी थ्री को प्रिंट करना चाहता हूँ, तो मुझे क्या करना, सपोज थर्टी थ्री को प्रिंट करना चाहता हूँ, तो मुझे क्या करना होगा, मुझे लिखना होगा कि पहले dictionary का नाम, उसके बाद मुझे इस वाली की के अंदर है ना ये ये वाली वैल्यू तो बेसिकली मुझे इस, इसको डालना पड़ेगा एक स्क्वायर ब्रैकेट के अंदर ताकि इसकी सारी वैल्यू आए। और इसमें से भी मुझे सिर्फ ये वाला अगर हिस्सा चाहिए तो मुझे भी उसे, उस पर्टिकुलर वैल्यू को मुझे स्लाइस करना होगा। तो आप इसे रन करके देखिए। ओके, तो एरर क्या आया है कि थ्री, ओह सॉरी मैंने इसको रन नहीं किया। देखो थर्टी थ्री और ये आ गया। अब सपोज़ ये मेरा ये आइटम ज़ीरो क्यों है, आइटम ज़ीरो मेरा यहाँ पे है, मैं इसको एक्सेस करना चाहता हूँ। तो बेसिकली आपको अगर ये वाला आपको एक्सेस करना है तो आपको क्या डालना होगा, सबसे पहले ये जो पूरी dictionary है उसका नाम, dictionary के अंदर ये वाला जो है आइटम ये बेसिकली सबसे पहले कौन सी की के अंदर आता है, की थ्री के अंदर, तो की थ्री। अब की थ्री के अंदर भी कौन से इंडेक्स पे है, पहले इंडेक्स पे है तो ज़ीरो, तो ये अपीयर हो गया। तो आप ये भी डॉट अपर वगैरह जो भी आपने list के अंदर जो आपने देखे थे मेथड वो आप यहाँ पे ट्राई मार सकते हो, अपर लोअर, आपको कोई दिक्कत नहीं आएगी। बेसिकली यही मैंने क्या कर दिया यहाँ पे डॉट अपर, जो मेरा ये आइटम ज़ीरो है इसको मैंने कैपिटल में लिख दिया है सबको। ये सारे डॉट अपर डॉट लोअर आप कर सकते हो, इसमें कुछ सीखने का नहीं है। एक और चीज़ है, आप ये ट्राई मार के देख सकते हो, इसके अंदर आप क्या कर सकते हो, जो भी आपने की के अंदर वैल्यू डाल रखी है उसके अंदर आप मतलब सपोज आप कुछ माइनस करना चाहते हो तो आप सिंपली एक इस लाइन से कर सकते हो। तो अगर आपने इसे रन किया तो आप देख सकते हो ज़ीरो, मेरी की वन की वैल्यू वन ट्वेंटी थ्री थी। अब मैंने क्या कर दिया, माइनस इक्वल वन ट्वेंटी थ्री। इससे क्या हुआ, जो मेरी ओरिजिनल वैल्यू थी उसके अंदर से वन ट्वेंटी थ्री मेरा सब्ट्रैक्ट हो गया। अगर मैंने माइनस की जगह यहाँ प्लस करा होता तो आप देखो क्या होता, वन ट्वेंटी थ्री मेरा वापस वो आ गया, ज़ीरो से ज़ीरो के अंदर मेरा वन ट्वेंटी थ्री ऐड हो गया। फिर से मैं इसे करता हूँ रन, तो आप देखो टू फोर्टी सिक्स हो गया। अब वन ट्वेंटी थ्री के अंदर टू मेरा एक और वन ट्वेंटी थ्री ऐड हो गया। अब सपोज़ मेरी ये जो की वन है उसकी वैल्यू टू फोर्टी सिक्स हो चुकी है, इसमें एक बार आप फिर से मैं वन ट्वेंटी थ्री ऐड कर देता हूँ, देखो थ्री सिक्सटी नाइन हो गया। अब सपोज़ हम लोग एक dictionary को क्रिएट करते हैं। एक तो हमने तरीका देखा है dictionary क्रिएट करने का कि आप list की फॉर्म में, list के फॉर्म में आइटम उसके अंदर डाल दो, कर्ली ब्रेसेस के अंदर कर्ली ब्रेसेस लो, उसके अंदर की वैल्यू पेयर डाल दो। आप एक और चीज़ कर सकते हो, आप सिर्फ असाइनमेंट का यूज़ कर करके, यानी कि एक एम्प्टी dictionary मैंने यहाँ बनाई, उसके बाद मैंने बस एक मैंने एक की का नाम इस तरह डाल दिया, उसमें कुछ असाइन कर दिया, तो ऑटोमेटिकली मेरे एक की वैल्यू पेयर एक असाइन हो जाएगा। आप इसे रन करके देख सकते हो, देखो एक आ गया। पहले मेरी dictionary एम्प्टी थी, कुछ भी नहीं था, लेकिन अब उसके अंदर ये आ गया। क्यों आया? क्योंकि मैंने बस dictionary के अंदर मैंने की डाल दी और एक्स वाई जेड यहाँ पे मैंने उसकी वैल्यू डाल दी, तो मेरा ऑटोमेटिकली एक की वैल्यू पेयर जनरेट हो गया।
अब हम लोग कुछ dictionary के मेथड्स को देखते हैं। तो बेसिकली अगर सपोज़ हमने एक, एक ऐसी नॉर्मल dictionary क्रिएट कर ली, key one one, key two two, key three three. अगर मैं चाहता हूँ कि मैं सारी कीज़ को एक list की फॉर्म में मैं ले लूँ और फिर उनको मैं प्रिंट कर दूँ, तो आप ये कर सकते हो, f is equal to d dot keys और ये। तो बेसिकली यहाँ पे क्या हुआ, यहाँ पे मैंने स्टेप बाय स्टेप मैंने करा क्या, तो यहाँ पे सबसे पहले जो मेरा डी डॉट कीज़ है, डी के अंदर मेरी एक dictionary है, ठीक है। अब मैंने जैसे डी डॉट कीज़ करा, इससे क्या हुआ, जो भी मेरी dictionary के अंदर कीज़ हैं वो सारी मेरी एक इस टाइप के ऑब्जेक्ट के अंदर डिक्ट कीज़, इसके अंदर मेरी सारी कीज़ की एक list आ गई, ठीक है। अब मैंने ये जितने भी कीज़ की जो list है मैंने उसको एक एफ वेरिएबल के अंदर स्टोर कर लिया। अब अगर मैं आ, सबसे पहली की को एक्सेस करना चाहता हूँ तो मैंने क्या करा, मैंने इसको एफ को सबसे पहले एक list की फॉर्म में चेंज कर लिया। list मैंने कीवर्ड का यूज़ करा, इससे मेरा जो एफ है ये अब ये डिक्ट कीज़ की जगह यहाँ पे इस जगह पे ये एक list की फॉर्म में आ गया। फिर मैंने इसके पहले इंडेक्स निकाल दिया ज़ीरो डाल के, तो इससे मैं जो पहला की है उसका नाम मुझे पता चल गया। तो आप इसे रन करोगे तो आपको ये पता चल जाएगा कि पहला मेरा इसमें की वन है, देखो की वन आ गया। अब मैंने यहाँ पे दूसरा इंडेक्स डाल दिया, अब रन करूँगा तो मेरा की टू आ जाएगा। मैं सारी की सारी वैल्यूज़ को लेना चाहता हूँ तो आपको बस डी डॉट वैल्यूज़ डालनी है। आप अगर इस डेटा टाइप का टाइप देखो, इस ऑब्जेक्ट का टाइप डी डॉट वैल्यूज़ का, तो देखो डी डॉट वैल्यूज़ है, ये एक अलग ही ऑब्जेक्ट है। सारी वैल्यूज़ अगर आप देखना चाहते हो क्या है, तो देखो वन टू थ्री, ऊपर देखो वन टू थ्री, सारी मेरी वैल्यू वन टू थ्री आ गई है यहाँ पे। अगर सारे आइटम आप देखना चाहते हो कि कौन कौन सा आइटम है, यानी कि की वैल्यू पेयर सब कुछ आपको चाहिए, तो आप डी डॉट आइटम्स का यूज़ कर सकते हो। ये ऊपर भी हम लोग देख चुके हैं। बेसिकली यहाँ पे हमें एक ट्यूपल मिल जाता है, तो देखो हमारा एक ट्यूपल जनरेट हो गया स्क्वायर, ये key one one, key two two, key three three, dict items के अंदर आ गया ये। अब हम लोग देखते हैं DictionaryComprehension. सबसे पहले नीचे वाला देखते हैं। बेसिकली सपोज मेरा क्वेश्चन है, आप वीडियो पॉज करके ट्राई मार सकते हो, मैं ढक देता हूँ ये, कि मैं एक इस तरह का list जनरेट करूँ, वन मेरा नाम, ठीक है, फिर टू फिर से मेरा नाम, फिर थ्री मेरा नाम, फोर मेरा नाम, इस तरह की मैं dictionary एक जनरेट करना चाहता हूँ।
और बिना मैं इतना सब कुछ टाइप करे तो मैं कैसे कर सकता हूँ? तो बेसिकली यहाँ पे मैं डिक्शन DictionaryComprehension का यूज़ करूँगा। list कॉम्प्रिहेंशन का तो आपको आइडिया हो गई, नहीं होगा तो एक बार पहले आप उस वीडियो को रिपीट करो। अगर वो आपको क्लियर नहीं है list कॉम्प्रिहेंशन तो DictionaryComprehension आपको बिल्कुल नहीं आने वाला है। तो आप अभी आप बंद करके वो वाली वीडियो list की आप स्टार्ट कर सकते हो। और अगर वो आप उस टॉपिक में कॉन्फिडेंट हो तो यहाँ पे तो आपको कोई दिक्कत ही नहीं आएगी, आपका ऑलरेडी बेस सारा बना हुआ है, बस यहाँ पे आपको हल्का सा आइडिया लग जाएगा। तो यहाँ पे मैंने क्या करा है, I Saksham for I in range thirteen. इससे क्या हुआ, जो मेरा आई वेरिएबल है वो ज़ीरो से लेकर ट्वेल्व तक, यानी कि थर्टीन से पहले पहले जो भी नंबर है ज़ीरो से ट्वेल्व, वो सारी वैल्यू आई लेता रहेगा। आई ज़ीरो पे जाएगा, फिर वन पे जाएगा, फिर टू पे जाएगा, ऐसे जाता रहेगा जब तक कि वो ट्वेल्व पे ना आए। तो बेसिकली I मेरा ज़ीरो से लेकर ट्वेल्व तक हर एक नंबर पे इटरेट करेगा। और उसके बाद यहाँ पे मेरा एक dictionary बनता जाएगा हर थोड़ी देर में, और जहाँ पे आई की वैल्यू मेरी पहले ज़ीरो होगी, फिर वन होगी, फिर टू होगी, फिर ऐसे होता होता लास्ट में ट्वेल्व पे आने के बाद स्टॉप हो जाएगा। आप इसे रन करके देखिए, देखो ज़ीरो सक्षम वन सक्षम, ये यहाँ वाला चेंज नहीं होगा। क्यों नहीं होगा? क्योंकि यहाँ पे तो मैंने फिक्स्ड वैल्यू यहाँ डाल दी है। अगर मैंने यहाँ सक्षम की जगह मैंने डाल दिया सपोज आई प्लस वन, तो देखो क्या होगा, ज़ीरो वन वन टू, बेसिकली यहाँ पे जो मेरी की है उससे एक कदम आगे रहेगा मेरा अब। तो यहाँ पे अगर मैं ऊपर देखूँ, सपोज़ मैं एक की वैल्यू पेयर जनरेट करना चाहता हूँ एक dictionary के अंदर, जहाँ पे जो भी मेरा की है उसकी जो वैल्यू है वो अपने की के स्क्वायर के बराबर है। तो आपको क्या करना है, आई आई आप कोई भी रेंज ले लो, मैंने टेन तक की रेंज ली है। उसके बाद जो वैल्यू है उसमें मैंने डाल दिया आई स्टार स्टार टू या फिर आई एस्ट्रिक एस्ट्रिक टू। तो इससे क्या हुआ, मेरा आई स्क्वायर अपनी स्क्वायर वाली वैल्यू पे चला जाएगा और ये मेरा टेन तक, टेन की रेंज तक रिपीट होता रहेगा, यानी ज़ीरो से नाइन तक। अब आप इसे रन करोगे तो आप देख सकते हो क्या होगा, ज़ीरो ज़ीरो वन वन टू का स्क्वायर फोर, यानी two four three nine four sixteen five twenty five six thirty six seven forty nine, इस तरह चलता रहेगा जब तक कि नाइन एटी वन रीच ना हो जाए। तो ये था हमारे DictionaryComprehension. तो आज की वीडियो के अंदर मुझे पूरी उम्मीद है आपको क्लियर हो गया होगा कि हम लोग dictionary को कैसे कंस्ट्रक्ट करते हैं, आपके कर्ली ब्रेसेस वगैरह क्या होते हैं। अगर कर्ली ब्रेसेस में सिर्फ आपने एक एलिमेंट डाला तो आपका सेट बनेगा। अगर आपने आपको हमेशा dictionary के अंदर की वैल्यू पेयर डालनी होती है, की हमेशा यूनिक होनी चाहिए, लेकिन तब भी अगर आपने बेवकूफ़ी की, की आपने यूनिक नहीं डाली, की को आपने रिपीट कर दिया आगे, तो जो आपकी नई वाली जो की है, जो लेटेस्ट की होगी वो ओरिजिनल वाले की की वैल्यू को रिप्लेस कर देगा। Dictionary के अंदर से हम लोग वैल्यू कैसे निकालते हैं, dictionary के अंदर अगर dictionary है तो उस पर्टिकुलर dictionary के अंदर से हमें कोई वैल्यू निकालनी तो वो कैसे निकाल सकते हैं।
और नेस्टिंग ऑफ dictionary क्या है, हम लोग बेसिक dictionary के हमने मेथड्स देख लिए और dictionary का कॉम्प्रिहेंशन कैसे करते हैं। dictionary के कॉम्प्रिहेंशन हमने बिल्कुल भी डीप में नहीं गए क्योंकि ऑलरेडी list के अंदर हम लोग तीन क्वेश्चन देख चुके हैं। अगर वो आपको तीन क्वेश्चन आते हैं तो DictionaryComprehension भी कोई बड़ी बात नहीं है, आप इसके भी सारी चीज़ें आप कर सकते हो। लेकिन फिर भी मैंने एक, एक आध क्वेश्चन ले लिया ताकि आपको कोई दिक्कत ना हो। तो अगली वीडियो के अंदर हम लोग फंक्शन स्टार्ट करेंगे। फंक्शन सबसे इंपॉर्टेंट टॉपिक है, डेटा स्ट्रक्चर भी इंपॉर्टेंट है, फंक्शन, फंक्शन भी इंपॉर्टेंट है और ऑब्जेक्ट ओरिएंटेड प्रोग्रामिंग भी इंपॉर्टेंट है। बेसिकली ये तीन आपके बेस हैं, ये आपको बिल्कुल आने चाहिए। आपके हर एक इंटरव्यू में अगर python का आप इंटरव्यू वगैरह दे रहे हो या Data Science का इंटरव्यू दे रहे हो तो इन तीनों टॉपिक्स से आपसे क्वेश्चन ज़रूर पूछे जाएंगे। इन तीनों टॉपिक्स पे कमांड होना बहुत ज़रूरी है। फंक्शंस के अंदर हम लोग बेसिकली फंक्शन का क्रिएशन, फंक्शन के मेथड, टाइप्स ऑफ फंक्शन, ये सारी चीज़ें डिस्कस करेंगे। फंक्शन के मेथड क्या है, मतलब मैप, रिड्यूस, ये सारी चीज़ें। साथ ही साथ हम लोग इटरेटर, जनरेटर भी हम लोग डिस्कस करेंगे। तो उम्मीद है आपको आज की वीडियो पसंद आई होगी। अगर आपको वीडियो पसंद आई तो Like कर दीजिए, Subscribe नहीं किया तो वो भी कर दीजिए और अगली वीडियो में मिलते हैं। Bye, thank you.